हेलो दोस्तों, इस वीडियो में आपको khai Lagai का सही तरीका बताऊंगा और आपको मैं बताऊंगा आपको क्या करना है जब आप खा रहे हैं या लगा रहे हैं। ये न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया का फाइनल का रेट दिखा रहा है, जिसमें ऑस्ट्रेलिया 67 68 पैसा फेवरेट है। तो Back का मतलब है लगाना, ब्लू कलर में। इस मैच में जैसे ऑस्ट्रेलिया 67 पैसा फेवरेट है। और ले का मतलब है खाना, रेड कलर में। Back लगाना, ले खाना। क्लियर। कुछ पॉइंट्स बताऊंगा, आप नोट कर लीजिए, आप लॉस में नहीं जाएंगे। क्योंकि हम पंटर्स क्या करते हैं, हमको इतना लालच होता है कि हम सोचते हैं एक ही मैच में करोड़पति बनना है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। मैं जो tips बता रहा हूँ आप फॉलो कीजिए एक महीने तक और उसको आप एनालिसिस कीजिए, आप प्रॉफिट में ही निकलेंगे। नंबर वन पॉइंट है, एक मैच में एक लिमिट से ज़्यादा यूज नहीं करना है। पंटर का लॉस का सबसे बड़ा कारण है वो एक मैच में एक से ज़्यादा लिमिट यूज कर लेता है। आप भी अपना रिकॉर्ड चेक करें लास्ट एक मंथ का, जिसमें आप हारते हैं उसमें एक लिमिट से ज़्यादा ही हारते हैं और दो दो लिमिट तक हार जाते हैं। ऐसा नहीं करना है, एक मैच में एक लिमिट ही यूज़ करनी है। हमारा दूसरा पॉइंट है कि हमको लिमिट को कैसे यूज करना है, कैसे, किस, कितने परसेंट से कैसे ले करना है। हमको सीखना है एक लिमिट को कैसे यूज करना है। अक्सर हम करते क्या हैं, जैसे इस मैच में ओपन रेट्स ऑस्ट्रेलिया का 67 68 पैसा है। हमको इतना स्टार्टिंग जैसे ही मैच होती है, हम इतना हमको सब्र नहीं रहता है कि हम रेट आने का वेट करें, ओपन रेट में ही अपनी एक लिमिट से खा लेते हैं या लगा देते हैं, लेकिन हमको ऐसा नहीं करना है। जो मेरी स्ट्रेटजी है जिससे मैंने प्रॉफिट किया है और जो मैं आपको सिखाना चाहता हूँ वो ये है कि फर्स्ट इनिंग में फर्स्ट इनिंग में हमको सौदा नहीं करना है। मोस्टली मोस्टली हमको नहीं करना है। हमको फर्स्ट इनिंग में तभी करना है जब हमको हमारा रेट मिल जाता है, नहीं तो ज़्यादातर मोस्टली हम सेकंड इनिंग में ही अपना सौदा करेंगे। फर्स्ट इनिंग में अगर हमको रेट मिलता है तो करेंगे।
किस रेट पे कितने परसेंट यूज करना है, जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है वो समझ लीजिए। जब रेट तीस पैंतीस पैसा, जैसे इस मैच में सिक्सटी सेवन सिक्सटी एट ओपन हुआ है, ऐसे मैचों में जब रेट तीस पैंतीस पैसा लगेगा तब हम वहाँ पे फिफ्टी परसेंट लिमिट यूज करेंगे। और रेट अगर और नीचे जाएगा तो दस पंद्रह पैसे के बीच में हम फिफ्टी परसेंट अपनी लिमिट वहाँ पे यूज करेंगे। एक लिमिट को हमको दो बार में यूज करना है, एक साथ यूज नहीं करना है। बहुत सारे मैचेस हैं, डेली मैचेस हैं, पूरी साल मैचेस हैं, हमको बेसब्र नहीं होना है, लिमिट को पार्ट वाइज यूज करना है और यूज करके वेट करना है, डरना नहीं है और लालच भी नहीं करना है। इसमें फॉर्मूला है डबल पे लॉस कट। फर्स्ट एंट्री हम तीस पैंतीस पैसे पे करेंगे और वहाँ से रेट जब हमको साठ पैसा पैंसठ पैसा मिलेगा, हम अपना लॉस कट करके दूसरी टीम पे एक लिमिट प्लस छोड़ देंगे। जैसे अगर हम दस हज़ार से खाएंगे तीस पैसे पे, तो जब रेट साठ पैसा आएगा तो हम पलट के साठ पैसे पे बैक करके और बाकी का दस हज़ार का प्रॉफिट दूसरी टीम पर, जैसे इसमें न्यूजीलैंड है, उस पर छोड़ देंगे। और जब रेट और दस पंद्रह पैसा और आता है तो वहाँ पे और पाँच हज़ार से खाएंगे और एक लिमिट जब रेट तीस पैसा जाएगा तो वहाँ पे भी पलट देंगे और ऑस्ट्रेलिया पे जीरो और न्यूजीलैंड पे एक लिमिट प्लस। दोनों बुक सेट नहीं करना है, एक लिमिट एक टीम पे प्लस रहना है और दूसरी टीम लिमिट टीम पे जीरो। इसका मैं आपको अप्लाई करके दिखाता हूँ। ये cricket exchange ऐप है, आप इसको डाउनलोड कर लीजिए। इसमें ग्राफ दिखाता है। ये फर्स्ट सेमीफाइनल है इंग्लैंड और न्यूजीलैंड के बीच में। जैसे हमारा स्ट्रेटजी रहती है, हमको सेकंड इनिंग में ही मोस्टली सौदा करना है जब तक हमको रेट नहीं मिलता है। अगर फर्स्ट इनिंग में तभी करना है जब हमको रेट मिलता है। सेकंड सेकंड इनिंग में इंग्लैंड का ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड का पहला विकेट गिरता है और हमको रेट मिलता है। इंग्लैंड तीस इकतीस पर बत्तीस पैसा फेवरेट, वहाँ पे हमने फिफ्टी परसेंट लिमिट यूज किया। उसके बाद न्यूजीलैंड का एक और विकेट जाता है और इंग्लैंड तेरह चौदह पैसे फेवरेट लगती है, फिफ्टी परसेंट हमने वहाँ से वहाँ पे अपना लिमिट यूज कर लिया। उसके बाद न्यूजीलैंड अच्छा खेलता है, पार्टनरशिप होती है और इंग्लैंड पचास पैसे फेवरेट लग जाती है, वहाँ हम अपना लॉस कट कर लेंगे और हमारा एक लिमिट आने को रहेगा न्यूजीलैंड पे और इंग्लैंड पे हम ज़ीरो हो जाएंगे। उसके बाद कुछ नहीं करना है। उसके बाद मैच में बहुत कुछ हुआ, दो विकेट फिर न्यूजीलैंड के गिरे, वहाँ से रेट छः सात पैसा भी लगा, लेकिन हम पहले से ही लॉस कट करके आराम से मैच को एंजॉय कर रहे थे कि न्यूजीलैंड अगर जीत जाता है तो हमारा एक लिमिट आएगा। उसके बाद न्यूजीलैंड ने अच्छा खेला और हमारा एक लिमिट प्लस हो गया विदाउट एनी रिस्क। रिस्क नहीं लेना है, लॉस कट का मौका मिलते ही लॉस कट करना है और फिर मैच को एंजॉय करना है। इसी का दूसरा एग्जाम्पल, कल ही वेस्ट इंडीज़ वुमेन और पाकिस्तान वुमेन का मैच हुआ। इसमें भी हमको वही हमारी स्ट्रेटजी कि हमको सिर्फ मोस्टली सेकंड इनिंग में ही अपना लिमिट को यूज करना है। इसमें ओपन रेट पाकिस्तान पचास पैसे ओपन रेट था, वहाँ हमने अपनी फिफ्टी परसेंट लिमिट यूज किया। वहाँ से पाकिस्तान दस बारह पैसे गया। फिफ्टी परसेंट जो हमारा रूल है दस पैसे से पंद्रह पैसे के बीच में वहाँ से यूज करेंगे। वहाँ से पाकिस्तान के विकेट जाते हैं और पाकिस्तान चौंसठ पैंसठ पैसे फेवरेट लगी थी, वहाँ पे हमने अपना लॉस कट कर लिया। तो पाकिस्तान पे हम जीरो हो गए और वेस्ट इंडीज़ पे हमारा एक लिमिट आने को है। जिसका भी जो लिमिट है, अगर किसी की दस हज़ार लिमिट है तो वो वेस्ट इंडीज़ पे दस हज़ार लिमिट दस हज़ार आने को है। अगर किसी की पाँच हज़ार लिमिट है तो वो वेस्ट इंडीज़ पे पाँच हज़ार और पाकिस्तान पे उसका जीरो हो गया और वहाँ से वेस्ट इंडीज़ विन हो गई। तीसरा मैच सेकंड सेमीफाइनल पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के बीच में। हमारी सेम स्ट्रेटजी कि हम सेकंड इनिंग में ही अपना सौदा करेंगे। इसमें ऑस्ट्रेलिया का फर्स्ट विकेट गिरता है और पाकिस्तान लग जाती है तीस इकतीस पैसे इकतीस पैसे फेवरेट। तो हमारा जो रूल है, हम फिफ्टी परसेंट अपनी लिमिट का यूज किया, वहाँ से हमको रेट नीचे नहीं मिला और वहाँ से सीधा ऑस्ट्रेलिया फेवरेट लग गया। जब ऑस्ट्रेलिया फेवरेट लग गया तो हमको वहाँ से कुछ नहीं करना है, बस लॉस कट कर लेना है और सारा प्रॉफिट ऑस्ट्रेलिया पे रख के हमको सोचना है कि वेट करना है कि ऑस्ट्रेलिया जीत जाए तो हमारा एक लिमिट आने को रहेगा और नहीं तो हमारा जाने को कुछ नहीं है। तो हमने देखा ये दो दिन के अंदर ही हमारी तीन लिमिट प्लस हुई विदाउट एनी रिस्क। फर्स्ट तीस पैसे पे खाया, पचास साठ पैंसठ पैसे पे पलट दिया और एक लिमिट प्लस हो गई वन साइड। पंद्रह पैसे पे खाया तो तीस लिमिट पैसे पे पलट दिया और एक लिमिट प्लस हो गई। और उसके बाद आराम से एंजॉय करो, सीखो, मैच बंद कर दो, फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करो।
ओके ओके गाइस, सो मैंने जो भी सीखा है अभी तक, जो भी मेरा एक्सपीरियंस है, वो मैं अब शॉर्ट वीडियोस बना के अपलोड करूँगा। देखिए, आप भी सीखिए जो भी मैंने सीखा है। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोज में। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।